विंध्य पर्वत श्रृंखला में से एक त्रिकूट पर्वत की चोटी पर विराजमान मां शारदा का पावन धाम विश्व प्रसिद्ध है। बावन शक्तिपीठों में से एक मां शारदा का यह धाम बेहद ही निराला है। हर साल यहाँ माई शारदा के दर्शन के लिए करोड़ों की संख्या में दर्शनार्थी Maihar पहुंचते हैं, जिनके दर्शन के लिए श्रद्धालुओं को एक हजार तिरसठ सीढ़ी चढ़कर पहाड़ की चोटी पर जाना होता है। लेकिन अब सीढ़ियों के साथ साथ दो अन्य सुविधाएं भी उपलब्ध हैं, जिससे आप बेहद ही आसानी से माता रानी के दर्शन कर सकते हैं। यदि आपको सीढ़ियां चढ़ने में परेशानी जाती हैं और आप सरल सुगम तरीके से माता के दर्शन करना चाहते हैं तो दर्शन का दूसरा और सबसे सहज माध्यम ropeway है, जिसके द्वारा आप कुछ ही मिनटों में पहाड़ी पर स्थित मां शारदा के मंदिर तक बड़ी ही आसानी से पहुंच जाएंगे। ropeway से जाने के लिए आपको जाने और वापस आने के लिए डेढ़ सौ रुपये की टिकट लेनी होती है। ropeway प्रातः छः बजे से शुरू होता है, जो शाम छः से आठ के बीच बंद हो जाता है। इसीलिए अगर आप ropeway से जाना चाहते हैं तो ropeway के समय सारणी का विशेष ध्यान दें। मां शारदा के दर्शन के लिए पहाड़ी के ऊपर जाने का तीसरा माध्यम वैन है, जिसके लिए आपको छः लोगों के लिए पाँच सौ पचास रुपये देने होते हैं, जिसमें लाने ले जाने दोनों का चार्ज जुड़ा होता है। वैन के द्वारा जाने को लेकर भी मान्यता है कि पहाड़ी के चारों ओर से परिक्रमा होती है, जिसे मां के मंदिर परिक्रमा से जोड़कर देखा जाता है। वैन से यात्रा करना काफ़ी मनमोहक लगता है। जैसे जैसे चारों तरफ घुमावदार रास्तों से वैन से हम पहाड़ी के शिखर की ओर मंदिर के नज़दीक पहुंचते जाते हैं, वैसे वैसे हम अलग ही सुकून भरा महसूस करते हैं। अगर आप ropeway और वैन से माता के दर्शन के लिए पहाड़ी के शिखर में जाना चाहते हैं तो आपको पहाड़ी के नीचे मंदिर के मुख्य द्वार जहां से सीढ़ियां प्रारंभ होती हैं, वहां दाहिनी ओर बने दामोदर ropeway के टिकट काउंटर में जाना होगा। साथ ही ropeway ऑफिस के बगल में 50 मीटर की दूरी पर वैन बुक कराने का काउंटर भी आपको वहां मिल जाएगा, जहां आप सुगमता से माता रानी के दर्शन कर सकते हैं।